बिखार के सियासी गल्यारे में इन दिनों इफ्तार पाटी का आयोजन किया जा रहा है मुख्यमंत्री निदेश कुमार जदियू और लालू परिवार के बाद अब सुवे के पुर्वु मुख्यमंत्री जीतन राम मानजी ने दावते इफ्तार का आयोजन किया जिसमें मुख्यमंत्री निदेश कुमार भी शामिल हुए इस दोरान दोनों के बीच सियासी बातचीत भी खूब हुई और वर्तमान राजनीतिक हालात पर भी दोनों ने आपस में बात किया इस दोरान जीतन राम मानजी ने बताया कि किस तरह उनके उपर अभी दवाव है लेकिन पत्मी भी उन्हें सलाह देती है पुर्व मुख्य मंत्री जीतन राम मानजी के दावते इफ्तार में जब सीम नितिश कुमार शामिल हुए तो पाड़ी वारिक और राजनीतिक दोनों मुद्धों पर आपस में चर्चा हुई जीतनराम मांजी ने C.M. के सामने अपने दामाद के एक जमीन विवाद मामले को रखा तो मुख्य मंत्रे नितीश कुमार ने फॉरण बटना डियम को निर्देश दिया वहें मीडिया से बातचीत के दोरान जीतनराम मांजी ने सियासी हल्चल को लेकर भी बयान दिया उन्होंने सीम नितीश कुमार के लिए अपने अंदर आदर को बताया मीडिया रिपोर्स के रुसार जीतनराम मांजी ने हमकी रास्ट के कारेकारिनी बैठक में कहा था कि उनकर बहुत दबाओ है लोग उने अपने पास बुला रही है मांजी ने कहा कि अब फैसला लेने का समय आ गया है हालंकी बाद में जीतनराम मांजी ने ये भी कह दिया कि वुनितीश कुमार के ही साथ रहेंगे नहीं चाहता है कि हम किसी पार्टी के साथ बिलाय करेंगे प्रभातकवर.com विश्वास वही रवतार नहीं